नमस्कार दोस्तों, सुबह सुबह की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। सभी मुख्य समाचार जानना आप सभी के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर न है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप लोगों को आगे ये वीडियो पसंद आए तो एक प्यार वाला लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, क्या अविश्वास प्रस्ताव में राहुल गांधी के शामिल होने से डर रहे हैं पीएम मोदी? कांग्रेस का केंद्र सरकार पर तंज। खबर बताते चलें, कांग्रेस ने राहुल गांधी की सदस्यता बहाल नहीं होने पर एक बार फिर से सरकार पर कटाक्ष किया है। कांग्रेस ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा राहुल गांधी की अनुचित सजा पर रोक लगाए हुए एक दिन से भी ज़्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन उनकी सदस्यता बहाल नहीं की गई। पूछा गया है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अविश्वास प्रस्ताव में राहुल गांधी के शामिल होने से डर रहे हैं? कांग्रेस पार्टी का कहना है कि संसद की सदस्यता रद्द करनी थी तो निचली अदालत का आदेश भी इन लोगों को 24 घंटे के अंदर मिल गया, लेकिन जो देश की सबसे बड़ी अदालत है सुप्रीम कोर्ट, उसका आदेश इन लोगों को अब तक नहीं मिला है। और देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर राहुल गांधी की संसद की सदस्यता बहाल करने में लेट लतीफ़ी की जा रही है सरकार की तरफ से, जिस पर अब कांग्रेस पार्टी भड़कती हुई नजर आई है। आप लोगों की क्या कुछ राय है खबर को लेकर के कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। विपक्षी नेताओं को लगातार किया जा रहा है परेशान, राहुल गांधी पर बोले हैं तेजस्वी यादव, जो लड़ता है वही जीतता है। और वहीं दूसरी तरफ यहां पर केंद्रीय ऊर्जा मंत्री राजकुमार सिंह की भविष्यवाणी देखिए कि लोकसभा चुनाव से पहले तेजस्वी यादव जेल जाएंगे। क्या कुछ है खबर बताते चलें। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री ने यहां पर पटना में दावा किया है कि बिहार के उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादव चुनाव के पहले जेल में होंगे। उन्होंने कहा है कि वे चार्जशीटेड हैं, उनके खिलाफ काफ़ी सबूत हैं और चुनाव के पहले वे जेल में होंगे। ये यहां पर देख सकते हैं कि केंद्रीय मंत्री ने दावा किया है। दरअसल दोस्तों, आप लोगों को यहां पर खबर यह भी बताते चलें कि हाल ही में केंद्र सरकार ने ईडी के प्रमुख को सेवा विस्तार दिया है 45 दिनों का सुप्रीम कोर्ट की हामी के बाद, क्योंकि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने सेवा विस्तार देने से मना कर दिया था, लेकिन सरकार अड़ी रही और बाद में सेवा विस्तार भी दिया। लेकिन इन सब के बीच में यह माना जा रहा था कि ईडी अब ताबड़तोड़ विपक्षी नेताओं पर कार्रवाई करेगी 45 दिनों के अंदर। यहां पर यह देखने को भी मिल रहा है। और अब तो केंद्रीय ऊर्जा मंत्री ने भी दावा कर दिया है कि लोकसभा चुनाव से पहले तेजस्वी यादव जेल जाएंगे, यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो यहाँ पर केंद्रीय एजेंसियां बेलगाम होती हुई नजर आ रही हैं, वहां भी लोकसभा के चुनाव से पहले। इस बीच एक और बड़ी खबर बताते चलें।
राहुल गांधी को सदन में लाने के लिए कांग्रेस पार्टी एड़ी चोटी का जोर लगा रही है, लेकिन केंद्र सरकार पूरी तरह से अपनी मनमानी पर अड़ी है। कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने बड़ा दावा कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट से कांग्रेस के नेता राहुल गांधी को राहत मिलने के बाद अब उनकी लोकसभा की सदस्यता बहाल करने की मांग तेज हो गई है। राहुल गांधी फिर से सदन में दिखे, इसके लिए कांग्रेस पुरजोर कोशिश कर रही है। इन सब के बीच में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला को चिट्ठी लिखी और कई सवाल भी दागे और यहाँ पर लेट लतीफी का आरोप भी लगाया है। बताते चले यहाँ पर अधीर रंजन चौधरी का कहना है कि मैंने लोकसभा के अध्यक्ष को फ़ोन किया, स्पीकर ने मुझे महासचिव से बात करने और दस्तावेज उनके कार्यालय में जमा करने के लिए कहा और मैंने महासचिव को फ़ोन किया तो जवाब मिला कि उनका कार्यालय आज बंद है। उन्होंने मुझे अध्यक्ष को पत्र सौंपने को कहा, मैंने पत्र डाक विभाग को दिया। लोकसभा के अपर सचिव ने पत्र पर हस्ताक्षर तो किए लेकिन मुहर नहीं लगाई। यानी कि कुल मिलाकर के देख सकते हैं कि जब यहाँ पर बात आती है राहुल गांधी की संसद की सदस्यता रद्द करने की, तो किस तत्परता के साथ कार्य किया जाता है, वह पूरे देश ने देखा कि 24 घंटे के अंदर उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई। लेकिन आज यहाँ दो दिन होने को हैं, लेकिन उनकी सदस्यता बहाली पर कोई भी प्रगति अब तक नहीं हुई है। इस खबर पे आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दोस्तों एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। कांग्रेस पार्टी का बड़ा आरोप, कहा अडानी को फायदा पहुँचाने के लिए जाँच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है मोदी सरकार, सीमेंट कंपनी के अधिग्रहण का हवाला दिया है। पूरी खबर बताते चलें क्या कुछ है पूरा मामला। कांग्रेस ने एक सीमेंट कंपनी के अधिग्रहण का हवाला देते हुए आरोप लगाया है कि भाजपा सरकार अडानी समूह को फायदा पहुँचाने के लिए लगातार जाँच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। दरअसल दोस्तों बताते चले, इससे पहले भी कई मौकों पर कांग्रेस के नेता राहुल गांधी आरोप लगा चुके हैं कि केंद्र सरकार लगातार दो से चार यहां पर अपने मित्रों के लिए ही काम कर रही है। अब पूरी क्रोनोलॉजी आप लोगों को समझाते चलें। बता दें खबर, अप्रैल 2023 में श्री सीमेंट सांघी इंडस्ट्रीज को खरीदने की योजना बनाती है। जून 2023 में श्री सीमेंट पर IT विभाग का छापा पड़ता है और उसके बाद जुलाई 2023 में श्री सीमेंट अधिग्रहण की दौड़ से खुद को बाहर कर लेता है और अगस्त 2023 में ही अडानी अंबुजा सीमेंट ने सांघी इंडस्ट्रीज को खरीद लिया। यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए साफ तौर पर केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है अपने मित्रों को फायदा पहुँचाने के लिए। दोस्तों आप लोगों की क्या कुछ राय है इस खबर को लेकर के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा राय। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
कर्नाटक की सरकार ने पूरा किया है अपना वादा। कर्नाटक सरकार ने कलबुर्गी में मुफ्त बिजली योजना की शुरुआत की है। कांग्रेस ने पीएम मोदी पर निशाना साधा है। खबर बताते चलें, कर्नाटक की कांग्रेस सरकार ने अपने राज्य के लोगों को बड़ी खुशखबरी देते हुए 200 यूनिट तक मुफ्त बिजली की शुरुआत कर दी है। इसके साथ ही कांग्रेस पार्टी की पाँच चुनावी गारंटियों में से एक मुफ्त बिजली की गारंटी को पूरा कर दिया गया है। बताते चलें, सरकार ने कहा है कि गृह ज्योति योजना से करीब दो दशमलव चौदह करोड़ परिवारों को फायदा मिलेगा। इस योजना के लिए लगभग एक दशमलव इकतालीस करोड़ लोग पहले ही पंजीकरण करा चुके हैं। मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने इस योजना की शुरुआत की और इस कार्यक्रम में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mallikarjun Kharge, deputy CM DK Shivakumar समेत कई वरिष्ठ नेता मौजूद रहे। इसके बाद खड़गे ने ट्वीट कर कहा है कि कांग्रेस ने कर्नाटक की जनता के लिए एक और गारंटी पूरी कर दी है। यानी कि देख सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी जो भी वादा करती है जनता से, उसको पूरा करती हुई नजर आ रही है। इस बीच एक और बड़ी खबर बताते चलें, इंडिया गठबंधन की अगली बैठक में शामिल होंगे पाँच राज्यों के मुख्यमंत्री। उद्धव ठाकरे की शिवसेना करेगी मेजबानी। खबर बताते चलें, शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे मुंबई में विपक्षी गठबंधन इंडिया की 31 से 1 सितंबर को होने जा रही तीसरी बैठक की मेजबानी करेगी। यह जानकारी राज्यसभा के सांसद संजय राउत ने दी है। इस सिलसिले में महाविकास आघाड़ी की बैठक के बाद संजय राउत ने मीडिया से कहा है कि शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के नेता उद्धव ठाकरे यहां बैठक में शामिल हो रहे पाँच मुख्यमंत्रियों समेत विपक्षी नेताओं को 31 अगस्त को डिनर पर भी बुलाएंगे। संजय राउत ने आगे कहा है कि बैठक के बाद प्रेस वार्ता भी होगी, जिसमें विपक्षी दल के नेता कई सवालों का जवाब भी देंगे और इस बैठक में यहां पर इंडिया का संयोजक कौन होगा इसको लेकर के भी ऐलान किया जा सकता है। सीटों का फार्मूला कैसे तय होगा इस पर भी चर्चा की जा सकती है और पीएम पद का उम्मीदवार कौन होगा इस पर भी यहां पर मोहर लगती हुई नजर आ सकती है। दोस्तों, इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक दोस्तों पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी इन बड़ी खबरों को जान सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।